तो आज का जो पढ़ने वाले साइंड क्लोग के बारे में किस तरह से काम करता है क्या स्ट्रक्चर है इसके बारे में आज हम लोग सीखेंगे व Verg12 को देखते हैं देर तो चैंबर जो है एक चैंबर में फिल को अर चैंबर से दूसरे चैंबर में जाता है में चम चेब हैं उसको फिल कर दिया बिल्कुल fine and इम कोर्स मों नहीं बिल्कुल fine सेंड word को the University करेंट करता है छोटा सा pinhole यहां पर का शोटा सा भीन हो अब इसमें मांट आफ सेंड बताता है कि किNTना सक्ण में अपर चंब से लोवर चेबर में जाएगा ठीक है अगर मॉंट आप साइड जादा है तो इसको सब्पोश्च तु आवर लेगा अगर इमांट ऑफ साइड कम है तो हाफ आवर भी लग सकता है ठीक है तो डिपेंज करता है कि कितना मॉंट आफ साइंड है कितना बड़ा चैंबर है उसका सारी उसारी बताता है ठीक है तो Rebecca कंटे हैं हम जितना से जलोग कर लिते हैं और इस तरह से इसे को फिक्स टाइम इंटरवल को हम लोग करने के लिए यूज करते हैं तो इस तरह से क्या काम करता है सान क्लोग क्या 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 का म करता है सैंन के अगर पूछेगा आप से हूम रॉमंस कौन यूष्क किये थे करने सब से पहले लो में है जो सान Michauj को इंवेंट किये थे तो यह को और एक इसन से जो 2,000 years ago Roman used first sand cloak firstly कौन युच्छ के थे रोमन से उच्छ के थे ठीक है इसमें मोश्ट आप दा सैंड क्या हो गया है अपर चेमबर से लोवर चेमबर में चला गया है ठीक है अब देखिए जैसे ही जो अपर चेमबर से लोवर चेमबर में सारा संड आ जागा तो अपर चेमबर क्य ओल्टा कर देंगे बलगए अपर चेमबर ऑपर चेमबर बन जागा लोव चेमबर ना तो इस तरह से इजली एजली एंड कर्पेंसियली हम कहीं भी इसको यूज कर सकते हैं ठीक है किसको सैंड को चलिए इसका तेल इसका या है तो देखिए आपको बताया कि व्वी रूमन तो क्या अंसर इसका आगा? Romans. Romans used sand cloak. ठीक है, अब देखे, sand cloak में क्या होता है? A sand cloak has two chambers, namely upper chamber and upper chamber and lower chamber. अब इस chamber में क्या रहता है? तो it consists fine grain sand. अब किस principle में काम करता है? It works on the principle. It works on the principle principle that all the sand all the sand falls into the lower chamber in a fixed time interval fixed time interval में क्या होता है फॉलोगा इसी fixed time interval को हम नोट कर लेंगे और इसी fixed time interval को बार बार यूज करेंगे इतना time होने के लिए ठीक है अब इसका drawback क्या है सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यह ताइम नहीं बताता है कि दो घंटा हो गया तू अबर्स कंप्लीटेड वन हां अप अबर्स कंप्लीटेड ट्वंटी मिनट्स कंप्लीटेड यह सिर्व आपको बताया कि इतना time हो गया यह नहीं बताएगा कि चार बज़ी आपके लिए तो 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 पहले पिक्चर से देखाते हैं ठीक हैं इस पिक्चर में देखें क्या है यह अपर चेंबर है ना अपर चेंबर से सैंड फॉल्क या किसमें लोवर चेंबर में ठीक हैं अपर चेंबर से सैंड फॉल्क या किसमें लोवर चेंबर में अब जैसे हैं लोवर चेंबर में सारा सैंड फॉल्क हो गया इसको क्या कर दिये हम कि इभार्ट कर दिये लोवर से अब बन गया क्या पर चेंबर और अपर चेंबर क्या बन गया लोवर चेंबर फिख है तुए इसकर से साइज कलोक टाम इंटरवल्स को क्या करता है मेजर करता है आया स्वाज में बोलिए आपाजी हुआ मैं जाके जोगा है? ये स्वाम टीजिए तो आज की एजना ही मिलते आप लोग देख लापने तब टेके लिए थांक ये थांक ये थांक ये थांक